विद्यार्थियों, पिछले व्याख्यान से आगे बढ़ते हुए अब हम राजस्थान की जलवायु के संदर्भ में पहले इसकी तीन जो ऋतुएँ हमारे राज्य में साल भर में हमें मिलती हैं, उसका थोड़ा सा अध्ययन करेंगे और उसके बाद में जलवायु प्रदेशों में राज्य को बांटेंगे। तो तीन ऋतुओं के बारे में आप बखूबी जानते हैं। पहली है गर्मी की ऋतु, जिसे ग्रीष्म ऋतु कहते हैं, जो कि मार्च से लेकर के मध्य जून तक चलती है। फिर है बरसात की यानी कि वर्षा ऋतु, जो कि मध्य जून से लेकर के सितंबर तक चलती है। तीसरी है शीत ऋतु, जो कि अक्टूबर से लेकर फरवरी तक चलती है। अब गर्मी की ऋतु में शुरुआत करते हैं ग्रीष्म ऋतु से। तो शीत ऋतु 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकने लगता है। इसके बाद इसकी गति उत्तर में हो जाती है, यानी उत्तरायण अवस्था में आ जाता है। 25 दिसंबर को बड़े दिन के रूप में माना जाता है। इस समय जब सूर्य दक्षिण में होता है तब उत्तरी भारत में कड़ाके की सर्दी होती है और दक्षिणी गोलार्ध में तुलनात्मक दृष्टि से तापमान ज़्यादा होता है। तो ज्यों ही सूर्य उत्तरायण अवस्था में आना शुरू करता है, त्यों ही उत्तर की ओर तापमान धीरे धीरे बढ़ने लगता है। और जब सूर्य 23 मार्च को विषुवत रेखा पर लंबवत चमकने लगता है तो उत्तरी गोलार्ध में तापमान तीव्र गति से बढ़ने के संकेत हो जाते हैं। तो राजस्थान में भी तापमान बढ़ने लग जाता है, फसलें पकने लग जाती हैं, फसलों के काटने का संकेत हो जाता है, पानी सूखने लगता है, वनस्पति और घास सूखने लग जाती है। अप्रैल और मई महीने में तापक्रम सूर्य को लंबवत किरणों के कारण बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बीकानेर, फलौदी, चूरू, जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर में 40 डिग्री से 45 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। और पश्चिम से आने वाली जो हवाएँ हैं वो मई के महीने में गर्म, शुष्क और तेज गति से चलती हैं। जून के महीने में तो 21 जून को कर्क रेखा के ऊपर सूर्य लंबवत चमकता है। ये रेखा राजस्थान के दक्षिणी भाग में होकर के गुजरती है, इसलिए जून के महीने में तापमान साल का सबसे ज़्यादा अंकित किया जाता है।
चूरू में पचास डिग्री, फलौदी में उनचास डिग्री, जोधपुर में पैंतालीस डिग्री, श्रीगंगानगर में उनचास डिग्री, इसी तरह के तापमान अंकित अक्सर किए जाते हैं गर्मी के मौसम में। इन महीनों में गर्म, शुष्क, तेज गति से जो पश्चिम दिशा से हवाएँ आती हैं उसे लू कहते हैं। ये पूरे राज्य को गर्म कर देती है। इसके थपेड़ों से कई मौतें भी हो जाती हैं। गर्मी बढ़ने के कारण वायुदाब कम हो जाता है। पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्रों में तो वायु भार जो है वो नौ सौ सत्तानवे मिलीबार तक पहुँच जाता है, जो कि चारों तरफ की हवाओं को आकर्षित करता है। पशु पानी की तलाश में इधर उधर भटकने लगते हैं और दस बजे से पहले ही किसी पेड़ की छाया का आसरा भी ले लेते हैं। चार बजे के बाद बालू धीरे धीरे ठंडी होने लगती है और रात को आठ से नौ बजे तक बहुत ठंडी हो जाती है। और जो सैलानी हैं, पर्यटक हैं, वो तो जैसलमेर के सम, पुष्कर के पार, नागौर रोड पर, चूरू के पास भालेरी रोड पर और नागौर में जोधपुर बीकानेर रोड पर आ जाते हैं, घूमते हैं। राजस्थान के पश्चिमी क्षेत्र में रात का तापमान अचानक गिरने से जो तापांतर है वो बहुत ज़्यादा होता है। अब आंधियों का भी थोड़ा जिक्र इसमें होना चाहिए कि भाई मई जून महीनों में जब सूर्य प्रखर किरणें उसकी पूरे राज्य को तवे की तरह गर्म कर देती हैं तो संवहनिक धाराओं की उत्पत्ति हो जाती है, वायु के भंवर उत्पन्न हो जाते हैं और छोटे इलाके में अगर ये होते हैं तो इन्हें भभूलिया कहते हैं। इन भंवरों का संपर्क चक्रवातीय तूफानों या पश्चिम से प्रवाहित होने वाली हवाओं से हो जाता है और ये जो इन्हें धूल भरी आंधी का रूप ले लेते हैं। वो ये आंधियाँ धूल के गुब्बारों के रूप में आती हैं। कभी-कभी इसकी गति 120 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज़्यादा होती है। कई बार इससे कारण अचानक तापमान गिर जाता है। नुकसान तो होता ही है, रेत उड़ती रहती है, चारों तरफ रेत छा जाती है। दूसरी जो चीज़ इसमें मुख्य है गर्मी के महीने वो आर्द्रता। तो इसमें सूखी हवाएँ यानी शुष्क हवाएँ हैं, तापमान बहुत ज़्यादा, किरणें बहुत तीव्र, वाष्पीकरण बहुत ज़्यादा, वर्षा की एकदम कमी, आर्द्रता की मात्रा बहुत कम। आर्द्रता सुबह के समय में 30 से 35 प्रतिशत ही होती है और दोपहर में तो कई बार 10 प्रतिशत तक पहुँच जाती है।
वर्षा के ऋतु पर आते हैं, दूसरी जो प्रमुख हमारी ऋतु है। राज्य में अप्रैल से मध्य जून तक सूर्य की प्रखर लंबवत किरणों के कारण तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, गर्मी असहज हो जाती है, वायुदाब कम हो जाता है। ऐसे क्षेत्र में ये पूरे में न्यून वायुदाब का केंद्र बन जाता है। तो हिंद महासागर में और बंगाल की खाड़ी में और अरब सागर के ठंडे जल भंडारों में तापमान अपेक्षाकृत तुलना कर रहे हैं तो कम होता है। अब इसका परिणाम ये होता है कि वहाँ का वायुदाब अधिक होता है। तो आप जानते हैं कि हवाएँ हमेशा उच्च वायुदाब के क्षेत्र से निम्न वायुदाब के केंद्र की ओर चलती हैं। फेरल महोदय ने नियम बना रखा है इस बारे में कि उत्तरी गोलार्ध में वे अपने प्रवाह की दिशा के दाहिनी ओर मुड़ जाती हैं और इस समय शांत हवा की पेटी जिसे डोल्ड्रम कहते हैं, इसके ऊपर व्यापारिक हवाएँ पूर्व से पश्चिम में प्रवाहित हो रही होती हैं। ये उत्तरी पश्चिमी भारत के न्यून दाब के केंद्रों की ओर आकर्षित हो जाती हैं और उत्तरी गोलार्ध में उत्तर की ओर प्रवाहित होने के कारण अपने रुख के दाहिनी ओर मुड़ जाती हैं। तो ये दक्षिण पश्चिम से चलने वाली जल से भरी हुई हवाएँ बारिश के मौसम में दक्षिणी पश्चिमी मानसून बन जाती हैं। इसकी एक शाखा तो भारतीय प्रायद्वीप की हिंद महासागर पार करके बंगाल की खाड़ी में प्रवेश कर जाती है और दूसरी शाखा अरब सागर में प्रवेश कर जाती है। इस प्रकार से ये हमारे राज्य में भी इसी मौसम में बरसात मिलती है। राजस्थान पहुँचते पहुँचते तो वर्षा की मात्रा हालाँकि बहुत घट जाती है, लेकिन फिर भी वर्षा की न्यून मात्रा में से ही हमारे यहाँ दिल्ली, अलवर, भरतपुर, फिर ये जयपुर, धौलपुर, अजमेर, कोटा, हाड़ौती, डांग, इन सब इलाकों में इन्हीं हवाओं से बारिश होती है। स्थानीय लोग इन हवाओं को कहते हैं पुरवाई, पुरवैया। दक्षिण पूर्वी भाग में इन हवाओं का संपर्क जब राजस्थान के गर्म वातावरण से होता है तो तापमान बढ़ जाता है। अब राजस्थान में वर्षा के वितरण के मानचित्र को देखें तो अब जो हवाएँ जो अरावली की जो श्रेणियों से टकराना, पहले बात हो चुकी है इस बारे में कि यदि ये जो अवरोधक पर्वत एक हज़ार मीटर से ज़्यादा ऊँचे होते तो फिर इन हवाओं से वर्षा हो जाती, लेकिन अब ये इतने ऊँचे हैं नहीं तो वर्षा भी बहुत कम होती है। अब हमारे राज्य को 500 मिलीमीटर की समवर्षा रेखा जो कि अरावली पर्वतों की मुख्य जल विभाजक रेखा के सहारे सहारे से गुजरती है, लगभग दो बराबर भागों में विभक्त कर देती है। इस समवर्षा रेखा के पश्चिम में वर्षा का अभाव मिलेगा, सूखा मिलेगा, अकाल मिलेगा, आर्द्रता की कमी मिलेगी, वनस्पति की कमी मिलेगी, फ़सलों की भी कमी मिलेगी और जनसंख्या घनत्व में भी कमी मिलेगी। और इसके ठीक उलट देखें दक्षिण और पूर्वी हिस्से में तो आर्द्रता का प्रतिशत ज़्यादा होगा। अब माउंट आबू में देखें, सबसे ज़्यादा वर्षा होती है भाई पूरे राज्य की 1500 मिलीमीटर से भी ज़्यादा। इसके पूर्वी क्षेत्र में हाड़ौती में देख लें, अजमेर मेरवाड़ा में देख लें, अलवर भरतपुर में, धौलपुर में, तो इन इलाकों में तो वर्षा बहुत अच्छे प्रकार की हो जाती है। राज्य को देखें तो दक्षिण में देखें तो मेवाड़, बागड़, छप्पन का मैदान, ये समतल मैदान है, उपजाऊ हिस्से हैं। यहाँ बारिश देखिए आप 800 मिलीमीटर से भी ज़्यादा होती है। ये इलाका जो है दक्षिण पूर्व का इलाका राजस्थान का, वर्षा के मामले में काफ़ी समृद्ध है। यहाँ की फ़सलें देखें आप तो मक्का, ज्वार, बाजरा, मिर्च, मूंगफली, दालें, तिल, रबी की फ़सल में देखें तो गेहूँ, जौ, चावल, अरहर, चना, गन्ना, सरसों, तारा मीरा, धनिया, जीरा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आसानी से प्राप्त कर ली जाती हैं। और वर्षा की मोटे तौर पर देखें तो मात्रा भाई उत्तर पूर्व से उत्तर पश्चिम और पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ेंगे तो कम होती जाएगी। पश्चिमी रेगिस्तान में तो 200 मिलीमीटर से भी कम वर्षा, जोधपुर में साढ़े तीन सौ मिलीमीटर, जैसलमेर में 200 मिलीमीटर, बाड़मेर में 310 मिलीमीटर, बीकानेर में 300 मिलीमीटर, श्रीगंगानगर में 220 मिलीमीटर, नागौर में 350 मिलीमीटर। तो ये इससे पता लगता है कि पश्चिमी राजस्थान में बहुत कम वर्षा। उन्नीस सौ सत्तानवे में बाड़मेर में सिर्फ 226 मिलीमीटर वर्षा हुई, बीकानेर में दो सौ सत्तानवे मिलीमीटर, चूरू में तीन सौ सतासी मिलीमीटर। सन 2006 के वर्षा काल में प्रदेश में सामान्य से 15 प्रतिशत ज़्यादा वर्षा हुई। तो इस प्रकार से भेद भी मिलता रहता है। उदयपुर ज़िले में सत्रह सौ सतासी मिलीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई 2006 में। असामान्य वर्षा अक्सर वहाँ पर होती रहती है। बांसवाड़ा, बाढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, इन इलाकों में बरसात भी इन सालों में आई है। तो वर्षा का आगमन लेकिन हमारे राज्य में अनिश्चित है, पहले चर्चा कर चुके हैं। कई बार देर से आता है, कई बार जल्दी आता है, कई बार एक ही महीने में पूरा बरस जाता है, कई बार लंबे समय तक आता नहीं, लास्ट में आता है।
अब देखिए हमारे यहाँ पर राज्य में एक चीज़ देखने की है कि यहाँ अल नीनो का असर नहीं होता। प्रशांत महासागर का जो सतही तापमान बढ़ने से अल नीनो की आशंका बन जाती है। बाद में कई बार इसका ज़ोर कम भी हो जाता है। हमारे यहाँ पर इसका प्रभाव नहीं पड़ता, ये एक अच्छी बात है कि ये जो दक्षिण अमेरिका में पेरू तट के निकट इलाका गर्म होने से जो हवाएँ कम दबाव के क्षेत्र बन जाता है, मानसूनी हवाएँ अमेरिका की तरफ़ घूम जाती हैं और भारत का जो मानसून है वो कमज़ोर पड़ जाता है। समुद्र तल का तापमान सामान्य से दो डिग्री तक बढ़ जाता है। अल तो हवाएँ जो कमज़ोर हो जाएँगी तो यहाँ पर हमारे यहाँ वर्षा भी कम होती है, उसका सीधा असर यहाँ पर पड़ता है। तीसरी जो प्रमुख हमारे यहाँ ऋतु या मौसम है वो है शीत ऋतु। तो इसमें क्या है कि मानसून का लौटने का समय होता है और वर्षा आ जाती है। मानसून के लौटने के बाद थोड़ा सा ही वक्फा या थोड़ा सा गैप मिलता है, जिसके बाद बरसात का सॉरी, सर्दी का समय आ जाता है धीरे धीरे। जैसे फ़िलहाल के समय में मौसम सर्दी का आ रहा है, सर्दी बढ़ती जा रही है। राज्य में सर्दी के समय में देखें तो शीत ऋतु का समय जो दिसंबर से फरवरी के अंत तक मेनली रहता है। यहाँ अधिक ठंड रहती है, तापमान जो है कम हो जाता है, शीतलहर का प्रकोप भी हमारे राज्य में रहता है। 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकने लगता है। परिणाम यह है कि दक्षिणी गोलार्ध में तो शीत ऋतु होती है, ग्रीष्म ऋतु होती है, और उत्तरी गोलार्ध में जहाँ पर हम हैं वहाँ सूर्य की किरणें ताप, सूर्य अभिताप और गर्मी कम मिलती है तो शीत ऋतु आ जाती है, तापमान तेजी से घटने लग जाता है। यही कारण है कि अब देखिए शीतोष्ण कटिबंधीय जो चक्रवात है उसके कारण से उत्तर और पश्चिमी राजस्थान में वर्षा का 10 से 20 प्रतिशत वर्षा होती है, इसे मावठ कहते हैं। सर्दी के दिनों में हमारे यहाँ बरसात हो जाती है, इसे गेहूँ सरसों जैसी फसलों को बहुत फ़ायदा भी होता है, इसे मावठ कहते हैं। जनवरी में पूरे राज्य में तापमान एक जैसा समान नहीं रहता, कहीं कहीं तो शून्य डिग्री से नीचे भी चला जाता है। आप देखें अखबारों में बर्फ़ के जमे जम जाने के समाचार मिलते हैं, मटकों में पानी की लाइनों में बर्फ़ जमी होगी, इस प्रकार के चित्र छपते हैं अखबारों में। आर्द्रता इस समय बहुत घट जाती है, तापमान कम होने के कारण कोहरा छा जाता है। इस प्रकार के दृश्य बहुत सामान्य रूप से हमें दिखाई देते हैं। घना कोहरा छाए जाने की घटनाएँ अक्सर देखी जाती हैं और यातायात की सेवाएँ भी इससे प्रभावित हो जाती हैं।
ओलावृष्टि की घटनाएँ इसको लेकर के अक्सर होती रहती हैं। बर्फ़ की जो बूंदें हैं वे कई बार घनीभूत होकर के धीरे धीरे बर्फ़ के कण आपस में मिल जाते हैं और ओले का आकार ले लेते हैं। गुरुत्वाकर्षण के कारण ओलावृष्टि के रूप में गिर जाता ओलावृष्टि जो है बच्चों, वो फ़सलों को नष्ट कर देती है, पशु पक्षी मारे जाते हैं, बहुत नुकसान इसके कारण से होता है। आपने ज़रूर कभी न कभी ये ओले गिरते हुए देखे होंगे। इससे होने वाले नुकसान को भी आपने विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में ज़रूर आपने देखा होगा। अक्सर देखा जाता है। जयपुर में तो साल में दो तीन बार, बीकानेर, बाड़मेर में तीन वर्ष में एक बार इस प्रकार के ओले गिरते रहते हैं। फिर अब जानेंगे लास्ट में कि जलवायु प्रदेश हमारे राज्य के कौन से तो देखिए जलवायु प्रदेश होता क्या है, पहले ये जानना चाहिए। जलवायु प्रदेश उस क्षेत्र विशेष को कहते हैं जहाँ जलवायु के सभी तत्वों के लक्षण समान रहते हैं। जलवायु प्रदेश को निर्धारित करने और विभक्त करने के लिए जलवायुवेत्ताओं ने वर्षा, तापमान और वनस्पति को आधार बनाया और कोपेन ने अपने वर्गीकरण का आधार वनस्पति को बनाया। थॉर्नवेट ने वर्षा, तापमान और वाष्पीकरण को बनाया। ट्रेवार्था ने वर्षा को आधार बनाया। और अगर देखें व्लादिमीर कोपेन के अनुसार राजस्थान के कौन कौन से जलवायु प्रदेश हैं, तो कोपेन ने तो सांकेतिक शब्दों का उपयोग किया है वर्गीकरण करने के लिए। पहला है ए डब्ल्यू, उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु। इस तरह की जो जलवायु है वो राजस्थान के डूंगरपुर जिले के दक्षिणी भाग में और बांसवाड़ा में मिलती है। यहाँ गर्मी का औसत तापमान तो 30 डिग्री से 34 डिग्री सेल्सियस और सर्दी का औसत तापमान 12 डिग्री से 15 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। वार्षिक वर्षा का औसत 800 मिलीमीटर से ज़्यादा मिलता है। माउंट आबू में आपने देख लिया कि 1500 मिलीमीटर से भी ज़्यादा बरसात होती है। घनी प्राकृतिक वनस्पति मिलती है। दूसरे प्रकार की जलवायु है अर्धशुष्क या स्टेपी जलवायु प्रदेश, यह है बी एस एच डब्ल्यू। ये जलवायु बाड़मेर, जालोर, जोधपुर, नागौर, चूरू, सीकर, झुंझुनू आदि क्षेत्र में मिलती है और वर्षा का औसत होता है 200 से लेकर 400 मिलीमीटर। गर्मियों में औसत तापमान होता है 32 से 35 डिग्री सेल्सियस, सर्दियों में होता है 5 डिग्री से 10 डिग्री सेल्सियस। वनस्पति देखें तो कांटेदार झाड़ियाँ, शुष्कता यहाँ पर मिलती है, स्टेपी घास यहाँ पर मिलती है।
तीसरे प्रकार की जलवायु है उष्णकटिबंधीय शुष्क जलवायु बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। इस प्रदेश में उत्तरी पश्चिमी जोधपुर जिला, जैसलमेर, पश्चिमी बीकानेर, श्रीगंगानगर, ये सारे जिले इसमें आते हैं। यहाँ पर महान भारतीय मरुस्थल मिलता है। कठोर शुष्क जलवायु यहाँ पर है, वनस्पति विहीन क्षेत्र है, बालुका स्तूपों से घिरा हुआ है, आर्द्रता के लिए तरसता रहता है। यहाँ पर जीवनदायिनी इंदिरा गांधी नहर है और लाठी सीरीज के पानी के क्षेत्र ने यहाँ की काया को पलटा है। गर्मी का औसत तापमान 35 डिग्री सेल्सियस, सर्दी का 12 से 16 डिग्री सेल्सियस। वर्षा ऋतु में कोई घास यहाँ उग नहीं पाती, वर्षा से अधिक वाष्पीकरण होता है। चौथी प्रकार की जलवायु है उप आर्द्र जलवायु प्रदेश, ये है सी डब्ल्यू जी। ये जलवायु अरावली पर्वतों के दक्षिण पूर्वी और पूर्वी हिस्सों में है। हाड़ौती, मेवात और डांग यहाँ बीहड़ मिलते हैं। पहाड़ पठार वनस्पति विहीन है। नीम, बबूल, शीशम के पेड़ यहाँ बहुत ज़्यादा हैं। तो इस प्रकार से कोपेन के द्वारा वर्गीकरण जो किया गया है वो इसके आधार पर राजस्थान के ये हैं हिस्से, ये हैं प्रदेश। थॉर्नथवेट का अगर देखें तो थॉर्नथवेट ने सांकेतिक शब्दों का प्रयोग किया है और चार जलवायु प्रदेशों में बांटा है। पहला है उप आर्द्र या शुष्क और आर्द्र शुष्क जलवायु सी ए डब्ल्यू। इसमें आएगा दक्षिण पूर्वी उदयपुर, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, कोटा, झालावाड़, बारां। यहाँ बरसात गर्मियों में होती है, शीत ऋतु सूखी रहती है। दूसरा है उष्ण आर्द्र या अर्ध शुष्क जलवायु डी ए डब्ल्यू। इसमें सिरोही, पूर्वी जालोर, पाली, अजमेर, चित्तौड़, बूंदी, सवाई माधोपुर, टोंक, भीलवाड़ा, जयपुर, अलवर, सीकर, झुंझुनू ये सब आते हैं। बरसात यहाँ कम होती है, अर्ध मरुस्थलीय वनस्पति मिलती है। तीसरा है अर्ध शुष्क या मिश्रित जलवायु डी बी डब्ल्यू। इस प्रदेश में गंगानगर, चूरू, बीकानेर आते हैं। गर्मियाँ लंबी, शीत ऋतु छोटी होती है, कटीली झाड़ियाँ और अर्ध मरुस्थलीय वनस्पति मिलती है। चौथा प्रकार है उष्ण शुष्क अथवा मरुद्भिक जलवायु ई ए डी। इसमें बाड़मेर, जैसलमेर, पश्चिमी जोधपुर और बीकानेर आते हैं। बहुत गर्म और शुष्क जलवायु मिलती है, मरुस्थलीय वनस्पति मिलती है।
तो इस प्रकार से दो विद्वानों के द्वारा, कोपेन और थॉर्नवेट के द्वारा जो वर्गीकरण राजस्थान में जलवायु प्रदेशों का किया गया, वो हमने यहाँ पर प्रस्तुत कर दिया है। और इससे बहुत अधिक जानकारी राजस्थान की जलवायु के बारे में आपको अवश्य प्राप्त हो गई होगी।